मिलिए इन शातिर चोरों से। इनके चोरी करने का तरीका इतना हाईटेक है कि आप भी देखकर दंग रह जाएंगे। ये सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh Yadav का काफिला है, जिसमें दो लग्जरी गाड़ियां शामिल हो गईं। अब कोई अंदाजा भी नहीं लगा सकता था कि इन गाड़ियों में बैठे लोग चोर हैं, जो मौका पाते ही नेताओं और उनके साथ चलने वालों की जेब साफ कर देते हैं। इनका सबसे पहला टारगेट होता है मोबाइल, और उसके बाद जो भी हाथ लग जाए, पर्स, पैसे, सामान, कुछ भी।
हम लोग जब काफिले में माननीय राष्ट्रपति को रिसीव करके आ रहे थे तो हमने देखा दो गाड़ियाँ, एक यूपी 14, एक HR, तो आगे पीछे हो रही थी। तो हमें शंका हुई कि ये लड़के जैसे काफिला रुकता था तो तुरंत ये पहुंच जाते थे लोगों के पास, दौड़ के छोटे छोटे लड़के थे। तो हमें शंका हुई कि पिछली बार जब हमारे रथ यात्रा लेके माननीय आए थे 2022 चुनाव के टाइम, तो ये कुछ लड़के इसी तरह पिछली बार भी आए थे और वो भी इसी तरह चोरी के, मोबाइल चोरी, जेब काटी, कई घटनाएं हुई उस बार। हमें शंका हो गई कि HR number Haryana का नंबर है, यूपी 14 है, ये यहाँ के नहीं है, ये बाहरी हैं, क्योंकि मान लीजिए तो लखनऊ से आ रहे थे। तब हम इनके पीछे गाड़ी लगा, हम देखे ये लड़के जैसे लोगों की जेब काट रहे थे उनको रंगे हाथ पकड़ लिया हम लोगों ने।
अच्छा, कितने लोग हैं, कितने मोबाइल बरामद हुए हैं,
ये दो गाड़ियां हैं इनके पास, मोबाइल तो बरामद है, काफी 7-8 हुए तो हमने पब्लिक ने ले लिए हैं और इनके पास होंगे 8 मोबाइल ना, 8 अभी और मोबाइल है।
8 लोग हैं। 8 लोग, 8
कितने लोग पकड़े गए हैं अभी?
8 लोग पकड़े, अभी 4 गए, 4 फरार हैं।
अभी तो 8 लोग बता रहे हैं, लेकिन 5 पकड़े हैं हम लोगों ने जी।
5 पकड़े हैं।
पुलिस के मुताबिक अब तक इनके कब्जे से 15 मोबाइल बरामद हो चुके हैं। पकड़े गए चोरों की संख्या 8 है, लेकिन इनका गैंग बहुत बड़ा है और अब पूछताछ की जा रही है। इन लोगों ने गाजियाबाद में गाड़ियां कहां से किराए पर ली और इनका चोरी करने का मकसद क्या रहता है।
कुछ वाहन चोर हैं जो गाजियाबाद साइड से गाड़ी बुक करा के लेके आए हैं। इनका कहना है हम लखनऊ से पीछे चल रहे हैं इसी रूट पर। यहाँ भीड़ में इन्होंने मोबाइल भी खींचे हैं, मौके पर पकड़ लिए गए हैं। लगभग 14-15 मोबाइल हैं और पर्स है। दो गाड़ियां हैं जो एक किराए पे करके लाए थे, अभी तस्दीक किया जाना बाकी है कि इन्हीं की थी या किराए पे करके लाए थे। पूछताछ के क्रम में हो सकता है अभी और मोबाइल बरामद हो। कौन कौन साथी हैं ये भी टैकल किया जाएगा, जो भी होगा आपको बताएं।
अभी कितने लोग पकड़े गए हैं?
5 लोग हैं
इन्हीं के कब्जे से 14-15 मोबाइल।
जी।
सुना आपने कितनी सफाई से ये चोर अपना काम कर जाते थे और किसी को कानों कान भनक तक नहीं लगती थी। भला नेता के काफिले में चल रही किसी महंगी गाड़ी में बैठे शख्स पर किसे शक होगा। फिलहाल इन चोरों को पकड़कर पुलिस के हवाले किया गया है और इस बात की पड़ताल की जा रही है कि इस गैंग में और कौन-कौन शामिल था। NBT online के लिए बांदा से अनिल सिंह की रिपोर्ट।